बहुजन मीडिया ही आपकी मीडिया है इसे मजबूत बनाने में एक कदम बढ़ाएं जॉइन के बटन पर जाकर एक कदम भीम मिशन की और को जॉइन करें जैबिन सातियों मैं विशाल कुमार आज आपके लिए एक सबसे बड़ी ख़वर लेकर आया हूँ और इस ख़वर के बारे में जानना सातियों आपके लिए बेहत जरूरी है सातियों ये ख़वर आपको हिला कर रख देगी आखिर दलिश समाय के व्यक्तिगी आठ महीने पहल हत्या भी हो जाती है और उसकी परवार वाले दर दर की ठोकर खाते फिरते हैं फिर भी उनको आज तक और आव तक कोई भी नयाय नहीं मिल पाता है जी हां दोस्तों अब हम आपको पूरी ख़वर विस्तार से समझाएंगे उससे पहले हमारी एक अपील है इस वीडियो को से करें और इस वीडियो में आगरी तक अबस्त वने रहे हम आपको पूइंट वाइज पूरी ख़वर विस्तार से समझाते हैं साथि अब हम आपके बीच एक सबसे महत्रपूर्ण पॉइंट रखते हैं साथि पहला पॉइंट यह है कि जो कि एक करन प्रसाद नाम का लड़क नहीं थी तब से लेकर आज तक ना नियाय मिला ना खुछ अधकारी सुनते नहीं यूपी पुलिस अनुरोद है किरपे अमारी मदद करें साथियों उस बच्चे का कहना है करन प्रसाद है उसी के पितागी हत्या हुए और वही बच्चा ट्वीटर पर वीडियो सेयर करता ह यह बात लिखता है जो हमने आपको पहले पढ़ दी है साथ यूपी पुलिस से उन्होंने अनुरोद लगा है जब साथियों यह बच्च्चा जो ट्वीटर पर वीडियो और यह बातना लिकता तो यह बीडियो और इसकी जो बात है बहुत ज्यादा काफी तेज़ी से वार जाती हूं तो यह से नहीं मिलता है कि सब्जागा जाती है तो भगाद काहां कहां हो यह इंग कहां कहां अपना दुख सुनाया है है मैं सगल हार होई है सियो साहिब के डियम एस्पी साहिब कर यह से लखनाउ तक में हुआ है हम नहीं मिला आप आपने यह वीडियो देगी इस वीडियो में जो कि इस बच्चे की मां बता रही है कि हमली से गोहर लगाई आठ महिने से दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं और यह भी बोलनी है यह जो महिला है यह भी है कि हम चमाज आती यानि एसी परक्षे आते हैं एसी लिए हमें कोई न्याए नहीं देने की बात कर रहा है और हमें आठ महिने से दर-दर टोकरे खाते हुए हो गए और नहीं हमें अभी तक कोई न्याए मिला साथ अब आपने वीडियो और इस बच्चे की जो कही हुई बात हैं सुनी और साथ यह फिर जब यह वीडियो और यह बात हैं अपलोड होती है टूटर पर तो जो गरीब हित्म सोचने वाली व्यक्ति दलत हित्म और कार्ण करता है वो अपनी राय देते हैं फिर साथ यह इसमें एक नया मोड आता है इसमें आते हैं भीम आर्मी चीफ चंद सिकर आयाज जी साथ भीम आर्मी चीफ चंद सिकर आयाज जी इस वीडियो के ऊपर अपना एक ट्वीट करते हैं उसमें बोलते हैं कि जो उत्तर पटरद्रदेश की परिवार है उतरद्रदेश का परिवार और इसकी महीला जाए अ Madam बेटा जो कि उसके पिता की जनवरी में करीव हत्या कर दी गई थी अब तक कोई न्याय नहीं मिला यह बहुती ज़्यादा सरम नाक है और बहुती ज़्यादा सरमसार कर देनी वाली बात है इस बच्चे को न्याय दिया जाए ऐसा भीमार में चीफ चंद सिगर आया जी बोलते हैं और C.A.M. आपस टेक करते हैं और फिर ज का सुनी कोई भी वहां से कोई प्रतगरी या कोई राय नहीं आई ऐसा करन पिरसाद का कहना है साधियो करन पिरसाद के पितागी करीब आट महीने पहल अत्या कर दी गई थी और जनवरी में करीब अत्या की गई थी और अब तक इस परिवार को कोई भी नियाय नहीं मिला है तो आप सोती हो समझ सकते हैं कि ये कितनी सरम्चार कर देने वाली घटना है अपर जली समाज के बेक्तियों को मार्व जो की पीट पीट कर अत्या कर दी आती हैं और आप महीने सालों भी शार है फिर उनको नियाहें नहीं मुलंपाता आज करें पिरसाथ की साथा नियाहे। उठाई तो साथ ये उनको सेल्यूट है और आप से निवेजन करना चाहता हूं कि उनके साथ खड़ी हुई है जो भी साधिस चत्यकोट से उनकी मदद कीजिए उनके साथ कड़े हुई है और उन्होंने जो यूपी पुलिस से घ्वाल लगाई यूपी पुलिस भी इनकी जो बात है उसको रखे और प्रसाशन पर हमें पूरा वरुसा है और इनको जरूर नयाय मिलेगा क्योंकि करन प्रसाथ चूटी से उमर में अपनी पिता की आवाज उठाई बहुत ज़्यादा बड़ी है बड़ी बात है तो आप करन प्रसाथ के बारे में क्या कुछ बोलना चा है गरीब दले सोसित बंचिता पर और उठीड़न वात्याचार की आवाज उठाना इस चैनल लगा उद्देश से तो साथ यहां आप इस चैनल को सब्सक्राब करें बगल में दुए गंटी को अवस्त द्वाएं जया बीम जया भारत फिर मिलते हैं नई खबर एक नई जान बगल में जया गरी का झाल झाल